हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं lollipop की रेसिपी जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है, घर पे ही बनने वाली है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। आप देख सकते हैं इसकी रंगत ही कितनी ज़्यादा दिखने में टेस्टी है, तो सोचिए खाने में ये कितनी ज़्यादा टेस्टी होगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए तो जल्दी से हम बनाने से स्टार्ट करते हैं। तो इसे हम बनाएंगे वेजिटेबल से। तो यहाँ पर मैंने लिया है पत्ता गोभी, जिसे मैंने इस तरीके से ग्रेट कर लिया है और इसमें मैंने डाल दिया पत्ता गोभी। और इसमें अब हम डालेंगे गाजर। तो गाजर को मैंने पहले से ही कद्दूकस करके रख लिया था, ये देखिए। तो हम इसमें गाजर भी डाल देंगे और इसमें अब मैं डाल दूँगी फूल गोभी। तो इसे भी मैंने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया था, ये देखिए। आपको जो सब्ज़ी खाना पसंद है आप वो सब्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। और इसमें अब हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो जैसा तीखा आपको पसंद है उस हिसाब से आप यहाँ पे तीखा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें अब हम डाल देंगे अदरक। ये देखिए इस तरीके से हम छोटा छोटा कट करके डाल देंगे, अदरक भी डाल देंगे और लहसुन भी डाल देंगे हम इसमें। और इसमें आपको डाल देना है नमक। तो नमक डालने के बाद आपको सब्जियों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और नमक डालने का मेन रीज़न ये है, नमक जैसे ही आप सब्जी में डालेंगे सब्जी जो है वो पानी छोड़ देती है, तो वो पानी को निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो पानी को निचोड़ के नहीं निकालेंगे तो ये जो रेसिपी है अच्छी नहीं बनती है। तो ये देखिए नमक डालने के बाद हमने अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिया है और इसे अब हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे ताकि पानी जो है वो सब्जियों में से अच्छे से बाहर आ जाए। तो पंद्रह मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि सब्जियों में से पानी किस तरीके से बाहर आ रही है। तो ये देखिए इसमें जो पानी है एकदम अच्छे तरीके से निकल चुकी है। तो इस तरीके से अब आपको सब्जियों की पानी जो है निचोड़ लेना है। तो ये जो प्रोसेस है थोड़ा ध्यान से करना है और अच्छे तरीके से इसका पानी जो है निचोड़ लेना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे तरीके से इसका पानी जो है निकाल लिया है और इसमें अब हम डाल देंगे पनीर। तो पनीर का यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि बाइंडिंग जो है बहुत अच्छे से होती है इसलिए। और यहाँ पर मैं आलू का भी इस्तेमाल कर रही हूँ, एक छोटा आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ बॉईल किया हुआ, ताकि जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी होती है। और यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ एक चम्मच चिली सॉस का, जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी lollipop को। और इसमें आपको डाल देना है लहसुन की पेस्ट। और ये देखिए फिर से हम इसमें नमक हम इसमें डाल देंगे और कम क्वांटिटी में डालेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी नमक का इस्तेमाल किया था। और इसमें मैंने डाल दिया है ब्लैक पेपर का पाउडर, ज़ीरा का पाउडर और सब आधा चम्मच है। और इसमें मैंने डाल दिया है कोरिएंडर लीव्स। और इसमें आपको डाल देना है अब लाल मिर्च का पाउडर। तो डालने के बाद आपको इस तरीके से अच्छे तरीके से आपको इसे मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए हमने सारे सब्जियों को अच्छे तरीके से हाथों से मिक्स कर लिया है और इसे मिक्स करना भी बहुत ज़रूरी है और अच्छे तरीके से इसे मिक्स करना है, तभी जो है हमारी जो lollipop है वो अच्छी बनती है। तो अब अब बारी आती है इसकी जो बाइंडिंग है उसे और भी अच्छा बनाने के लिए। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं मैदा का और कॉर्नफ्लोर का। तो मैदा जो है आपको तीन चम्मच डालना है पहले। तो ये देखिए मैंने दो चम्मच डाल दिया और इसमें एक चम्मच और मैं इसमें डाल दूँगी मैदा।
तो मैदा हमने इसमें डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर जो है वो भी तीन चम्मच डालेंगे, तो जिसमें मैंने एक चम्मच डाल दिया है और इसमें हम दो चम्मच डालेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है मैदा और कॉर्नफ्लोर। फिर से आपको इस तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। तो जब आप इसे इस तरीके से मिक्स करेंगे तो हल्का जो हमारी सब्ज़ी है वो भीगी हुई रहेगी, क्योंकि पानी थोड़ा सा फिर से छोड़ने लगती है, लेकिन घबराने की बात नहीं है, क्योंकि जब हम कॉर्नफ्लोर और मैदा डाल देंगे तो बैलेंस हो जाती है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है आइसक्रीम का स्टिक जो आते हैं ना, वो मैंने यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आइसक्रीम स्टिक में आपको इस तरीके से सब्जी की लोई काटना है और इस तरीके से आपको पहले अच्छे तरीके से गोल कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरीके से ये देखिए चिकन की तरह आपको इसे शेप दे देना है। तो ये देखिए इसे करना बहुत आसान है, ये देखिए बहुत इजी है और आप देख सकते हैं। और ध्यान रखना है कि ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है, ना ही ज़्यादा पतला करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप इसे आइसक्रीम स्टिक में इस तरीके से लगाएंगे तो अच्छे तरीके से लगाना है, ढीली नहीं रहनी चाहिए, वरना जब आप इसे तेल में फ्राई करेंगे तो आइसक्रीम स्टिक जो है वो बाहर आ जाएगी। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है और इसी तरीके से आपको बाकी lollipop को भी शेप में दे देना है। तो ये देखिए मैंने सारे lollipop को तैयार कर लिया है, ये देखिए। और अब बारी आती है इसे सेट करने के लिए। तो हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे करीबन आधा घंटा के लिए। तो आधा घंटा हो चुका है, आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो गई है। और अब हम इसे फ्राई करेंगे। हालांकि फ्रीज़र में रखना ऑप्शनल है, लेकिन आप फ्रीज़र में रखेंगे तो ये बहुत अच्छी बनती है। और अगर आप जल्दीबाजी में हैं तो आप इसे बना सकते हैं डायरेक्ट। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने तेल को गर्म कर लिया है और इसे अब हम फ्राई करेंगे। तो आपको इसे एकदम लो फ्लेम पर आपको इसे पकाना है। तो कुछ भी नहीं करना, आपको सिंपल इसे तेल में डाल देना है और आपको पाँच मिनट तक इंतज़ार करना है, क्योंकि ये लो फ्लेम पे बनेगी और अच्छे से अंदर से पक भी जाती है। और बीच-बीच में आपको इस तरीके से इसे पलट देना है और तेल को भी इस तरीके से ऊपर इसके पर कर देना है इस तरीके से, ताकि ऊपर की जो है वो अच्छे से पक सके। तो ये देखिए हमारी जो lollipop है ये फ्राई हो चुकी है और इसकी जो कलर है वो भी चेंज हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो हम एक एक करके इसे निकाल लेंगे और इसे पकाने में करीबन पाँच से सात मिनट लगा है। तो हम इसे निकाल लेंगे। तेल को आपको इस तरीके से छान लेना है और एक एक करके आपको इसे निकाल लेना है। तो ये देखिए एक बैच तो हमने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है और अब बारी आती है दूसरी बैच को पकाने की। तो हम इसे भी इसी तरीके से फ्राई करेंगे, एकदम लो फ्लेम पे आराम से इसे हम पकने देंगे। पाँच से सात मिनट लगेगी और एकदम अंदर से अच्छे तरीके से पक जाती है और ये कच्ची भी नहीं रहती है। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तेल, जिसमें हमने chicken lollipop को फ्राई किया था, तो उसी में हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। और इसके लिए बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनाएंगे हम, थो-, एकदम थोड़ा सा बनाएंगे। और इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन, और लहसुन को इस तरीके से छोटा-छोटा कट करके हम इसमें डालेंगे। और इसमें अब आपको डाल देना है हरी मिर्च। और हरी मिर्च डालने के बाद आपको इस तरीके से चलाना है कंटिन्यू। अब फ्लेम जो रहती है वो हाई रहेगी, ठीक है। और इसमें अब हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ के इस्तेमाल किया है, जिसे मैंने इस तरीके से छोटा छोटा कट कर लिया है। और इसे आपको इस तरीके से कंटिन्यू चलाना है। फ्लेम जो रहती है वो हाई रहती है। तो ये देखिए, इसे हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे प्याज को। और इसमें अब आपको डाल देना है थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन। ये ऑप्शनल है, लेकिन ये दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है स्प्रिंग ऑनियन। ये देखिए, और स्प्रिंग ऑनियन डालने के बाद आपको फिर से इस तरीके से चला लेना है। तो ये देखिए, प्याज की जो कलर है वो भी चेंज होने लगी है और लहसुन जो है वो भी पक गई है अच्छे तरीके से। तो प्याज को ब्राउन नहीं करना है, गोल्डन होने तक आपको इसे पकाना है। तो आप देख सकते हैं प्याज की जो कलर है वो गोल्डन हो गई है। तो इसमें अब हम डाल देंगे सॉस। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले डाल रही हूँ चिली सॉस, एक चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी। और इसमें अब आपको डाल देना है टमाटो सॉस। तो टमाटो सॉस यहाँ पर तीन चम्मच डालना है। और ये देखिए मैं इसमें टमाटो सॉस भी डाल दे रही हूँ और फ्लेम जो है यहाँ पर मीडियम रहेगी। तो ये देखिए टमाटो सॉस डालने के बाद आपको कंटिन्यू इस तरीके से चलाना है और इसे हम पकने देंगे थोड़ी सी। और अब हम इसमें डाल देंगे सोया सॉस। तो अगर आप डार्क सोया सॉस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आधा चम्मच का इस्तेमाल करें, और अगर डार्क सोया सॉस नहीं है तो आप एक चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोया सॉस डालने के बाद आपको इसे फिर से इस तरीके से चलाना है और इसे दो मिनट तक आपको पकने देना है। तो दो मिनट हो चुकी है और इसमें अब हम डाल देंगे नमक। और अब हम इसमें डाल देंगे ब्लैक पेपर पाउडर, ये देखिए एक चम्मच। और इसमें अब हम डाल देंगे कॉर्नफ्लोर का घोल। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया था और उसमें पानी डालकर घोल बना लिया है और इसे मैंने डाल दिया है इसमें, ताकि हमारी जो सॉस है वो बहुत अच्छी बनती है। और अब आपको इसे दो मिनट तक भूनना है इसी तरीके से, और फ्लेम जो है वो मीडियम रहेगी और कंटिन्यू आपको इस तरीके से चलाना है। लास्ट की प्रोसेस थोड़ी सी ध्यान देकर आपको पकाना होगा और आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी जो lollipop है बहुत अच्छी बनेगी। तो ये देखिए हमारी जो ये ग्रेवी है वो थोड़ी थिक हो गई है, तो इसलिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ पानी का। तो यहाँ पर आपको आधा कप पानी डाल देना है इसमें, और डालने के बाद आपको इस तरीके से चला देना है। और ये देखिए इस तरीके से जब वो अच्छे से पक जाएगी तो वो तेल छोड़ने लगती है, ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने lollipop को तैयार किया था वो lollipop आपको इसमें आपको डाल देना है एक एक करके, ये देखिए इस तरीके से। और थोड़ा सा अलग-अलग करके हम इसे डालेंगे और डालने के बाद सारे lollipop को हम इसे पाँच मिनट तक ग्रेवी के साथ भूनेंगे, ताकि ग्रेवी का जो फ्लेवर है हमारी lollipop में अच्छे तरीके से आ जाए। और फ्लेम जो है वो मीडियम रहेगी। और अगर आप इसमें ग्रेवी थोड़ा रखना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें, लेकिन मैं इसे इस तरीके से सूखा ही रखूँगी, इसलिए मैं यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो ये देखिए इसे हम भूनेंगे।
तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे तरीके से भून लिया है ग्रेवी के साथ और ग्रेवी का जो फ्लेवर है lollipop ने अच्छे तरीके से एब्जॉर्व कर लिया है। और आप इसकी रंगत तो देख ही सकते हैं कि ये दिखने में कितनी खूबसूरत लग रही है। और इसकी खूबसूरती को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए और रेस्टोरेंट वाली जो lollipop के लुक देने के लिए यहाँ पर इस्तेमाल करना आपको सिल्वर फॉइल का। और सिल्वर फॉइल से आपको इसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है। लीजिए, रेस्टोरेंट की महँगी veg lollipop जो है हमारी बनकर तैयार है। कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके आगे आप नॉन वेज की भी रेसिपी जो है भूल जाएंगे, गारंटी है। तो वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के भी बटन को दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं इस तरीके की नई और यूनिक रेसिपी लेके आते रहती हूँ, तो इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप इसे एंजॉय करें।